शोताओ सादर नमश का जै माकाल का आप सबी को फागुन मास की होली की रंगों के त्योहार होली की बहुत बहुत शुप काम नएप फागुन मास के शुकल पक्ष की पूरणीमा की तिथी को होली का कद दहन किया जाता है जबकि चैत्र मास की प्रतिबा तिथी को रंग वाली होली खेली जाती है होली से पहले होला अश्टक शुरू हो जाता है और उन तिनों कोई भी शूप कारे नहीं किया जाता मैं होली के बारे में आपको कुछ खास बाते बताने वाली हूँ होली का त्योहार इस पार 2022 में कुछ खास होने वाला है इसका कारण है कि इस दिन कुछ शुब योग बन रहे हैं इस साल होली पर वृध्धी योग, अम्रित योग, स्वार्थ सिद्धी योग और धुरूव योग बनने जा रहा है इसके अलावा बुध्ध गुरु आधित्त योग भी इसी दिन बन रहा है बुद्गुरु आदित्य योग ने होली की पुजा करने से घर में सुक शान्ती का वास होता है होली का देहन में उजन सामगरी कौन कौन से चाहिए इसके लिए हमें चाहिए पानी से भरी एक कटोरी या लोटा गाएं के गोबर से बने उपले, रोली, अक्षत, अगरबत्ती और धूप फूल, कच्चा कपास, कच्ची हल्दी, साबूत, मौंगडाल, बताशा, गुलाल, नारियल और कोई भी नई फसर जिस जगा पर होलिका रखी जाती है, उसे गंगा जल से धोकर गोबर से लिप जाता है, पीचो बीच लकडी का खंबा रखते हैं, उसके आगे गाएं के गोबर से बने उपले रखकर, लोगप्रिय रूप से गुलारी, भर भोलिय या बढ़कुला के नाम से इसे जाना जा जाता है, आम तोर पर गाएं के गोबर से बने होलिका और प्रहलात की मूर्तियों को धेर के उपर रखते हैं, होलिका दहन के समय प्रहलात की मूर्ति को बाहर निकालते हैं, और अलाव से पहले गाएं के गोबर के चार उपलों को सुरक्षित रख लिया जाता है, एक पित् पलश्य में कुछ पूरानी कथाई एक खोलीका और प्रहलात के गता एक है भगवान शिव और मा पारवती की कथा भगवान शिव और मासरी के एक बहुत कथा प्रसिदhero है। हिमाल्य पुट्र पारवती जी चाहती थी कि उनका विवहा भगवान शिव के साथ हो जाये। शिव जी अपनी तपस्या में लीन थे, कामदेव पारवती की जी की सहिता करने के लिए आये और उन्होंने पुश्प बान चलाया, भगवान शिव की तपस्या भंग हो गई, शिव जी को बहुत क्रोध आया, उन्होंने अपनी तीसरी आँख खोल दी, क्रोध की ज्वाला से कामदेव जी का शिरीड भस्म हो गया, फिर शिव पारवती जी ने पारवती जी को दिखा, पारवती जी की अराधना सफल हुई, शिव जी जी ने उन्हें अपनी पतनी के रूप में स्विकार कर लिया, इस कथा के अधार पर होली की आग में वास्तनात्मक आकर्शन को प् पतनी रती विलाब करने लगी, शंकर भगवान से कामदेव जी को जीवित करने की गुहार करने लगी, भगवान प्रसन हुए उन्होंने कामदेव को फिरसे जीवन दिया, ये दिन खोली का दिन था, आज भी रती के विलाब को लोक संगीत के रूप में गाया जाता है और चंदन की लकडी को अगनी दान किया जाता है ताकि कामदेव को भसम होने में पीड़ा ना हो साथी बाद में कामदेव जी के जीवित होने की खुशी में रंगों का त्योहार मनाया जाता है